हलो फ्रेंट्स मेरा नाम है जीवन और इंसाइड फैक्ट में आप सभी का श्वागत है आप लोग बॉलीवूट के इस्टार अप्छे कुमार सलमान कान और सनी देवल इन जैसे सभी कलाकारों को तो जरूर जानते होंगे लेकिन क्या आप इन इस्टारों के रियल नाम को जानते हैं अगर नहीं तो यह खास वीडियो आपके लिए ही है लेकिन इस वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल पर हैं न्यू है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो पसंद आने पर लाइक करें और नहीं आने पर डिसलाइक करना भी ना भूलें तो चलिए वीडियो की और बढ़ते हैं हमारे पहले नमर पे जो एक्टर हैं उनका नाम है मिथुन चक्रवर्ती जी हाँ दोस्तों फिल्मों में आने से पहले मिथुन चक्रवर्ती का नाम गौरांग चक्रवर्ती था उसके बाद उन्होंने किसी की सलाव पर अपना नाम बदल कर मिथुन चक्रवर्ती रख लिया था दूसरे नमर पे जो हमारे एक्टर है उनका नाम है सनी देवल जी हां तो सनी देवल का असली नाम अजे सिंग डेवल है लेकिन फिल्मों में एंटरी से पहले उन्होंने अपने नाम बदल लिया तीसरे नमर पे जो सूपरिश्टार है उनको तो सभी जानते होंगे बॉलिवुड की सान बजरेंगी भाई जान के नम से मसूर बॉलिवुड एक्टर सल्मान खान बहुत कम लोग जानते होंगी कि सल्मान खान का असली नाम अबदुल रसीद सलीम सल्मान खान है क्या आपको पता था कॉमेंट सेक्षन में हम जरूर बताएं चौते नमर पी जो एक्टर है उनका नाम है बॉवी देवल जी हाँ दोस्तों मसूर एक्टर धर्मेंद के छोटे बेटे बॉवी देवल ने अपने भाई सनी की तरह फिल्मों में एंट्री से पहले नाम बदल लिया था उसका असली नाम बिजय सिंग देवल है पाचमे नमर पी जो एक्टर है उनका नाम है टाइगर स्रॉफ जी हाँ दोस्तों टाइगर स्रॉफ का असली नाम जै हेमंत जैकी स्रॉफ है उन्होंने भी फिल्मों के लिए अपना नाम टाइगर रख लिया था चाटे में पर एक्टर उनका नाम इंडर्नेशनल खिलारी अक्षे कुमार जीहां दोस्तों अक्षे कुमार का असली नाम राजी भरी ओम भाटिया है कई मौकण पर वो इस बात को भी बता चुके हैं साथमे नम्पर पर जो एक्टर उनका नाम है अजे देबगन जी हां दोस्तों बॉलिवूर में सिंगम के नाम से मसूर अजय देबगन का असली नाम विसाल देबगन है आठवे निमर पे जो एक्टर है वो है सदी के महवन आयक्स असरी अमिताब बचन जी जी हां दोस्तों अमिताब बचन का असली नाम इनकलाब से बास्तव है आज हम उने बिग भी सहंसा जैसे कई नामों से पुकारते हैं कॉमेंट करके हमें जुरूर प्रदाय कि एक्टरों में से सबसे ज़्यादा आपको कौन सा एक्टर पसंद है तब तक हमारे वीडियो को देखते रहे और नया कुछ सीखते रहे थैंक यू